यार हमें ना हर साल रूम शिफ्ट करने होता है, मतलब चार बिल्डिंग है यहाँ पे टोटल एंड हर साल आपको अलग बिल्डिंग में शिफ्ट होना पड़ता है। लाइक फ़र्स्ट ईयर में आप किसी और बिल्डिंग में आते हो, देन सेकेंड ईयर में किसी और बिल्डिंग में जाओगे। हर साल आपको रूम जो है वो अलॉट होते हैं, आपके मेरिट के बेसिस पे अलॉट होते हैं। तो मतलब ये थोड़ा हेक्टिक हो जाता है। एंड फाइनल ईयर में मुझे सिंगल रूम मिला था, जिसका आपने पूरी जर्नी, पूरा व्लॉग, पूरा you know shifting and पूरा जो मैंने उसको डेकोरेट करा था, सब कुछ ही देखा था आपने। तो अब टाइम आ गया है इस रूम को भी छोड़ने का। देखो इससे पहले जब भी मैंने रूम चेंज किया ना तो मुझे कुछ खास फ़र्क नहीं पड़ा है, लेकिन इस बार ये रूम मैंने अपने हाथों से बड़े प्यार से सजाया था एंड सिंगल रूम था, सबको ही छोड़ते वक्त बड़ा बड़ा दुख हुआ। देखो मैं तो बड़ी लक्की हूँ इस मामले में एंड बहुत ही you know भगवान ने मेरी बहुत ही सुन ली है मनोकामना, क्योंकि सिंगल रूम में रहने के बाद अब मुझे किसी डबल सीटर रूम में नहीं जाना था। और हमारे इंटर्नशिप में सिर्फ थर्टीन गर्ल्स को ही सिंगल रूम मिला है एंड वो भी मैरिट बेसिस पे, और फिफ्टी टू गर्ल्स हैं टोटल। तो बहुत ही luckily and by God's grace मुझे सिंगल रूम मिल गया। एंड मेरी जो आ, मतलब चॉइस थी वो मैं सेवेंथ रैंक पे थी एक तरीके से, तो मैंने मतलब अच्छी खासी मुझे चॉइस भी मिली थी। तो बहुत सारे रूम्स मैंने देखे थे जिसमें से मैंने ये वाला रूम अपने लिए चूज़ किया था, ठीक है। तो आप लोगों ने सही गेस किया था कम्युनिटी पोस्ट पे कि फ़र्स्ट वाला रूम है वो मैंने अपने लिए चूज़ किया था। ये लाउंज होता है, थोड़ा सा अलग तरीके से बने होता है एंड ये मैंने अपने लिए चूज़ किया था क्योंकि ये बहुत बड़ा है, पर्सनल वॉशरूम है, बहुत ही सुंदर लगेगा। एंड मुझे ना पता नहीं इसको देखते ही ऐसे मन में आ गया था कि मैं इसको बहुत अच्छे से जो है डेकोरेट कर सकती हूँ। ऊपर से ये फर्स्ट फ्लोर पे है, लाइक फर्स्ट फ्लोर पे तो it is very convenient for me, like shift करना, उतरना, चढ़ना, सब कुछ। फर्स्ट फ्लोर बहुत कन्वीनियंट होता है। बाकी जगह पे थर्ड फ्लोर पे अवेलेबल था एंड मतलब थर्ड फ्लोर पे तो मुझे डेफिनेटली नहीं जाना था। सेकेंड फ्लोर पे भी एक लाउंज था लेकिन वो भी मुझे नहीं लेना था, तो फर्स्ट फ्लोर वाला वाज परफेक्ट फॉर मी। उसके बाद जब मैंने रूम्स वगैरह चूज़ कर लिए, हमें रूम अलॉट हो गए, उसके बाद अब बारी थी शिफ्टिंग की। वैसे तो हमें दो तीन हफ्ते का टाइम मिला था, लेकिन यार जो काम करना ही है वो कर लेते हैं पहले ही। तो मैंने अपने रूम की पहले तो जाके इस लाउंज की जो है पूरी अच्छे से सफाई की, लाइक मुझे प्रॉपर ये धोना था क्योंकि बहुत ही गंदा हो रखा था, ऐसे ही पड़ा हुआ था काफ़ी टाइम से। तो मैंने इसकी बहुत बहुत अच्छे से सफाई की थी। लेट मी टेल यू कि शिफ्टिंग कभी भी ना एक दिन में आप नहीं कर सकते हो। ऑल्दो मैं देखो एक सिंगल बंदी हूँ, ठीक है, ए, कितना ही सामान होगा, आप सोचोगे कि कितना ही सामान होगा, एक बंदी रहती है उसके पास इतना तो होगा नहीं। बट मुझे ऐसा लगता है कि जब आप चार पाँच साल से एक ही जगह पे रह रहे हो, लाइक मुझे ऑलमोस्ट पाँच साल होने वाले हैं यहाँ पे, अगस्त में यहाँ पे मुझे पाँच साल हो जाएंगे, ठीक है। तो पाँच साल से आप रह रहे हो ना, तो आप रियलाइज़ ही नहीं करते हो कि कब आपके पास थोड़ा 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 करके बहुत सारा सामान इकट्ठा हो जाता है। सो, जब मैं शिफ्टिंग कर रही थी ना, तो एक चीज़ मैंने रियलाइज़ की कि आपको चीज़ों को लेट गो भी करना पड़ेगा। जैसे क्या होता है ना कि मेरे पास है ना सालों पुराने कपड़े रखे हैं या सालों पुरानी कुछ ऐसी चीज़ें रखी हैं जिसको मैंने शायद दो तीन साल से छुआ भी नहीं है, मेरे किसी काम की नहीं है। तो या तो आप उनको डोनेट कर दो, ठीक है, जो भी आपके आसपास लोग रहते होंगे जिनको भी ज़रूरत है, ठीक है, तो उनको जैसे कि सर्दियों के कपड़े हो गए, कोट हो गए, चादर हो गई, कंबल हो गया, जो भी एक्स्ट्रा है जो आप यूज़ नहीं कर रहे हो ना, उसको मतलब सच में आपको लेट गो करना चाहिए। मेरे से ये होता नहीं है, लेकिन इस बार मैंने ये चीज़ की है। हमारे आ, क्या होता है कि जो दीदी होती हैं सफाई करती हैं पूरी, तो बेसिकली हम पुराने कमरे में ही मैंने बैग्स वगैरह भर के सामान छोड़ दिया एंड मैंने उनको बोल दिया था कि आपको अगर इसमें से कुछ चाहिए हो तो वो ले लेना, तो वहीं पे हम छोड़ के आ गए। तो इस बार मैंने बड़ा मतलब दिल पे पत्थर रख के एंड मैंने चीज़ों को वहाँ छोड़ दिया कि ठीक है, ये तो मैं अब अपने साथ कैरी नहीं करने वाली हूँ। पिछली बार भी मैंने उनको ऐसे ही ले जाके और रख दिया और वो मेरे कुछ काम नहीं आई। तो मुझे ऐसा लगता है, एक और चीज़ मुझे रियलाइज़ हुई कि ना हम इतना शॉपिंग करते हैं, ओ माय गॉड। सबसे पहले तो ना हर लड़की को या फिर जो भी कॉलेज में स्पेशली हैं, देखो कोचिंग में जो जाते हैं ना वो इस चीज़ को नहीं समझेंगे। कोचिंग टाइम पे तो मेरे पास भी बहुत ही लिमिटेड कपड़े वगैरह रहते थे, इतना कहीं जाना होता नहीं था क्योंकि, लेकिन कॉलेज में जब आप आते हो बहुत आप शॉपिंग भी करते हो। मेरी तरह अगर आप दिल्ली में रह रहे हो, सरोजनी आपके जस्ट बगल में ही है, तो आप इतनी शॉपिंग करते हो एंड आप रियलाइज़ ही नहीं करते हो आपके पास कितने सारे कपड़े हो जाते हैं। तो उनको अपने सामने ही रखो भाई, और ऐसे फालतू <laughs> शॉपिंग मत करो, क्योंकि एक टाइम बाद में ना हर चीज़ का ट्रेंड चला जाता है। लाइक मैंने अभी कुछ कुछ पीसेस देखे मेरे पास जो मैंने एक बार भी नहीं पहने हैं, एक बार भी नहीं पहने, तो वो तो गलत जगह पे इन्वेस्ट कर दिया ना, मेरा पैसा वहाँ पे एकदम रुक गया है। मतलब वो पैसा मेरे पास होता है, मैं उसको इन्वेस्ट करती, कुछ करती, तो ऐसे काम भी नहीं करना है। एनीवेज उसके बाद ये आप देख सकते हो लाउंज में पूरा सामान ला ला के ला ला के रख दिया था एंड अब इस पूरे को जमाना था मुझे। लाइक आपने देखा होगा कि मैं बेड, अलमीरा सब कुछ पहले ही साफ़ करके गई थी, न्यूज़पेपर लगा के गई थी इसमें। तो मकसद यही था कि जब सामान यहाँ पे आ जाएगा तो फटाफट उसको पूरे को अंदर पैक कर दूँगी मैं, ठीक है, क्योंकि बाद में बाहर से लाउंज को वॉश करते रहूँगी, रूम को पूरा और साफ़ करती रहूँगी, लेकिन अगर सामान अंदर पैक हो गया, लाइक बेड के अंदर पैक हो गया एंड अलमीरा में पैक हो गया, तो सामान एटलीस्ट गंदा नहीं होगा। तो पूरा सामान जो है दिन में मैंने यहाँ ला के तो रख दिया था एंड अब इस पूरे सामान को मुझे जमाना था बहुत अच्छे से फोल्ड करके। एंड जमाते वक्त ही मेरे को ये चीज़ें भी रियलाइज़ हो रही थी कि सारे कपड़ों को आंखों के सामने रखूँगी ताकि मेरे को ये कभी ना लगे कि पहनने के लिए तेरे पास कपड़े नहीं है। मतलब मेरे पास बहुत कपड़े हैं to be very honest. And मतलब मैं तो अपने आप को सच में लकी मानती हूँ। एक तो सरोजनी से मैं ले लेती हूँ, मुझे अच्छे कपड़े भी मिल जाते हैं, ऐसा नहीं है कि बुरे कपड़े मिलते हैं। एंड बहुत सारे मेरे पास कपड़े हो जाते हैं इसी चक्कर में। देखो काफ़ी लोग होते हैं जो हर चीज़ को अफोर्ड नहीं कर पाते, महंगे तो मैं भी नहीं खरीदती हूँ, लेकिन मेरे पास बहुत कपड़े हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि अब मुझे फालतू में और पैसा इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए कपड़ों पे, अनटिल अनलेस वो बहुत ही कुछ अच्छी चीज़ है या बहुत ही सही पैसे में मिल रही है या फिर मुझे ज़रूरत है उसकी, ठीक है। एनीवेज ये देखो आप कितना नीचे क्लटर हो रखा था और उस, उस पूरे को मैंने बहुत ही अच्छे से लाइक मुझे खुद की तारीफ़ करने का मन है, बहुत ही अच्छे से जमा दिया है मैंने। तो इस आ, मतलब काफ़ी घंटे लगे थे मेरे ये सारा काम करने में, बट हाँ सुकून तो था। फिर नेक्स्ट डे मैं गई तो एक दिन तो मैंने ऐसे किया, ये पूरा सामान वगैरह शिफ्ट किया। एक दिन तो मैं सिर्फ सफाई करने आई थी, उसके बाद सामान शिफ्ट करके उसको जमाया मैंने, ठीक है, पूरे दिन और रात लग के। फिर एक दिन मैं ये अपने कर्टेन्स, पता है आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ दिख भी नहीं रही होंगी, ये पूरे कर्टेन्स वगैरह पहले मैंने उस रूम से उतार के और धोए थे, धो के सुखाए एंड उसके बाद मैं यहाँ लेके आई, मतलब फिर मैंने यहाँ पे इनको लगाया है। बहुत ही गंदे हो गए थे, लाइक एक साल से मैंने धोया ही नहीं था एंड वाइट कलर के वैसे हैं तो बहुत गंदे हो रखे थे, तो इनको धोया था मैंने पहले। उसके बाद मैंने यहाँ इन कर्टेन्स को ला के लगा दिया। ये देखो मेरे पुराने रूम का हाल देखो आप, मतलब ओ माय गॉड, मतलब ओ, मैंने इसको कितना सुंदर बना रखा था ना। कर्टेन्स वगैरह निकालती ही बड़ा बुरा हाल हो गया है रूम का एंड एक एक करके सारी ही चीज़ें निकलने वाली हैं। तो, तो बड़ा दुख भी हो रहा था क्योंकि यहाँ पे एक साल मतलब बिताई है एंड थोड़ा अटैचमेंट तो हो ही जाता है। एंड ऑलरेडी मैं बहुत टायर्ड हूँ यार, दिख भी नहीं रहा कि कुछ काम किया है और इतना काम कर दिया है और बहुत थकान हो गई है, लेकिन अब फिर से लगना है। नींद आ रही थी लेकिन देखो शिफ्टिंग एक बार शुरू हो गई ना, फिर यहाँ का भी बिखरा हुआ है रूम, तो यहाँ भी रहने का मन नहीं करता है। तो मैंने सोचा कि अभी स्टार्ट करते हैं, बाकी काम भी करते हैं फटाफट एंड अपने नए रूम में ही जाना है। तो फिर मैंने ये पोस्टर्स जो है ना, आपको ऑनेस्टली बताऊँ ना, सौ या सवा सौ, लाइक सवा सौ रुपये लग में ही मुझे ये पोस्टर मिले थे, एक सौ उन्नीस, एक सौ बीस रुपये में बारह पोस्टर थे टोटल। ओके, एंड ये रीयूज़ भी बहुत आराम से हो रहा है, मतलब सच बता रही हूँ, कोई प्रमोशन नहीं कर रही हूँ, बट आप बहुत बड़ी बड़े फ्रेम्स लाओगे, कुछ भी लाओगे, बहुत महंगे पड़ जाएंगे। और हम जो अलग टाइप के पोस्टर्स लाते हैं वो भी चालीस का एक आता है, ऐसे आता है। ये बारह पोस्टर्स मीडियम साइज़ है एंड मुझे एक सौ बीस में पड़ गए थे। और ऊपर से एक साल यहाँ लगाने के बाद मैंने मतलब दोबारा भी मैं यूज़ कर पा रही हूँ। और ऊपर ये जो बुद्धा जी का पोस्टर है ना, ये मुझे पड़ा था चालीस रुपये का एक पड़ा था। तो उसके बाद मैं अपने पोस्टर्स एंड हर गेड़े में मैं कोशिश कर रही थी कि एक एक दो दो प्लांट भी लेके जाऊँ अपने साथ, क्योंकि भाई प्लांट्स बहुत सारे हो गए हैं। तो ये कुछ रूम का हाल है। ओ my God, मतलब अभी तो मैं जब वॉइस ओवर कर रही हूँ ना तो ही मुझे बड़े ही थकान फील हो रही है, क्योंकि अभी तो मैं बैठी हूँ अपने रूम में, लेकिन मुझे याद आ गए वो दिन कि ये कैसे किया था मैंने, कितना सारा काम करना था इसमें। एनीवेज उसके बाद मैं थोड़ा रूम की सेटिंग वगैरह भी चेंज कर रही थी कि कैसे एग्जैक्टली मुझे इस रूम को रखना है, क्योंकि एक बार जिस पोजीशन में मैं सारी चीज़ें रखूँगी मैं फिर पूरी साल उसी में रखने वाली हूँ। I am not going to change कोई भी पोजीशन। फिर मैंने सोचा कि अपनी ये जो पोस्टर्स हैं ये भी स्टिक कर देती हूँ। तो छः पोस्टर मैं पहले लगा चुकी हूँ, जो पुराने वाले हैं ना वो सामने वाली दीवार लाइक बेड के जस्ट फ्रंट पे लगा चुकी हूँ। यहाँ जो मैं लगा दी हूँ ना ये मेरे बचे हुए छः पोस्टर हैं जो मेरे पास पिछले साल से रखे हुए हैं एज it is, क्योंकि ये रूम बड़ा है, इस पर मेरे पास बहुत सारा स्पेस है, तो यहाँ मैं इनको लगा सकती हूँ। उस वाले रूम में ना खिचड़ी बन जाती है अगर मैं ज़्यादा लगा देती तो। तो देखो ये पोस्टर्स भी रखे हुए थे तो अब भी काम आ गए। एंड बहुत बहुत ही प्यारे प्यारे पोस्टर्स हैं, मतलब ये वाले तो और भी अच्छे लगे मुझे मेरे पहले वाले पोस्टर से भी। मतलब ये इन, इनकी जो शेड है, इनका जो कलर कॉम्बिनेशन है ना, वो मुझे बहुत सुंदर लगा। थोड़े लाइट है, मतलब पहले वाले में ना ऑरेंज ऑरेंज कलर ज़्यादा था, लेकिन इनमें ना थोड़ा बहुत ही प्लीज़ प्लेजेंट सा, बहुत ही सूदिंग से कलर्स ज़्यादा है, लाइक ब्लू कलर है, ऑरेंज का सिर्फ एक ही है। तो ये बहुत प्यारे लगे मुझे। एंड इसको यहाँ लगाने का पर्पज़ ये था क्योंकि सामने विंडो है एंड ये मेरे बैकग्राउंड में दिखेंगे जब भी मैं कोई वीडियो वगैरह बनाऊँगी, तो इसलिए मैंने इनको यहाँ पे लगाया है। तो वीडियो पर्पज़ से भी सोच के मुझे रूम की सेटिंग करनी पड़ रही थी ताकि वीडियो में भी एक ठीक ठाक सा व्यू आए, बहुत ज़्यादा क्लटर्ड कुछ भी ना दिखे। ये जो अलमीरा है, गोदरेज अलमीरा है, टू बी वेरी ऑनेस्ट मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। मुझे पसंद है दीवार में ही अलमीरा बनवा दो तो मुझे बहुत अच्छी लगती है, लेकिन अब जो मिली है मुझे हॉस्टल में वही रखनी पड़ेगी। और एक अलमीरा में सामान स्टोर करना भी डिफ़िकल्ट था, लेकिन बेड में स्पेस था तो थोड़ा जैसे तैसे करके एडजस्ट कर दिया। एंड बहुत सारा सामान तो मैं पिछले रूम में छोड़ के भी आ गई हूँ, लाइक जो मुझे जो भी डीक्लटर करना था बेसिकली, जो मेरे यूज़ का नहीं था वो छोड़ दिया है मैंने, इसलिए मेरा सामान जैसे तैसे करके एडजस्ट हो गया है। एनीवेज, ये छोटे छोटे छोटी छोटी चीज़ें ऐड करने में, लाइक स्टिकर्स लगाने में एंड ये सब करने में भी ना बहुत टाइम जाता है, तो शिफ्टिंग ने मेरा अच्छा खासा टाइम लिया था। एनीवेज, इतना कुछ मैंने कर लिया है ऑलरेडी कि आप देख सकते हो, दो दीवारों पे मैं पोस्टर लगा चुकी हूँ एंड मैंने थोड़ा रूम की सेटिंग ठीक करी है, कर्टन्स लगाए हैं, थोड़े बहुत पेड़ पौधे ले आई हूँ यहाँ पे। अब देखो इस रूम का हाल देखो, माय गॉड, मतलब शीशा हटाते ही ना यहाँ मिरर था मेरा, एंड उसके बाद तो मेरा इस रूम में रहने का मन ही नहीं करा। मतलब कैन यू बिलीव इट, इस रूम को मैंने कितना सुंदर बना रखा था <laughs> और अब वो कितना गंदा रूम लग रहा है। मतलब तो अब धीरे धीरे करके मैं अपना गद्दा वगैरह भी यहीं लेके आ गई, क्योंकि अब मुझे मुझसे उस रूम में नहीं रहा जाएगा, वो बहुत ही बेकार हो गया है। अब मीनवाइल ना बहुत सारी चीज़ें जो आपको वीडियो में भी नहीं दिख रही हैं, मतलब बहुत सारे कपड़े थे, चद्दर थी, ये पिलो कुशन कवर्स थे, ये सब भी मैं धो के लाई हूँ, मतलब उस रूम में धोए, वहीं पे मैंने सुखाए एंड उसके बाद मैंने उनको यहाँ पे ट्रांसफ़र किया है। तो ये सब मैंने रिकॉर्ड नहीं किया, आ, लेकिन ये सब भी हो रहा था, तो बहुत सारा काम था। लाइक मैं क्या करती थी, मेनली रात को धो के सोती थी कपड़े ताकि सुबह तक एकदम सूख जाए एंड फिर मैं शिफ्ट कर सकूँ उन चीज़ों को। और प्लांट्स में भी मैंने बहुत सारा काम किया है, उसके बाद मैं उन्हें यहाँ पे लेके आई हूँ। प्लांट इज़ नॉट समथिंग कि नॉन लिविंग चीज़ नहीं है ना, उठा के यहाँ से वहाँ रख दो, इसका ध्यान रखना पड़ता है टाइम टू टाइम। तो मैंने इनमें जो भी एक्स्ट्रा मिट्टी डालनी थी या फिर किसी में बहुत धूप लगानी थी, पानी वगैरह देना था, कटिंग करनी थी, जो भी करना था वहीं से करके लाई हूँ। मतलब मेन काम तो यही होता है कि आपको रिपोर्टिंग करनी होती है, है ना। कुछ कुछ नए प्लांट्स भी लाई थी तो उनको भी मिट्टी में भर के रिपोर्टिंग करके ये सब काम मैंने किया। एंड उसके बाद फाइनली मैंने जो है यहाँ पे लेके आई हूँ पेड़ों को, तो पेड़ों का काम किया वहाँ बैठ के। मतलब बहुत सारा काम मुझे ना आराम से आराम से चार पाँच दिन लगा लो, फुल बिज़ी रही हूँ मैं। उसके बाद ये एक शू रैक की तरह से यूज़ करनी है मुझे, bed side table plus shoe rack, ये दोनों काम मैं इससे करने वाली हूँ। एंड ये आ, मतलब नई नहीं ख़रीदी है मैंने, फ्रेंड से ही ली है। तो उसके बाद इसके ऊपर ना थोड़ा थोड़ा स्क्रैच पड़े हुए हैं, तो वहाँ वहाँ पे ना मैं क्या करने वाली हूँ, वाइट कलर का वॉलपेपर लगाने वाली हूँ। वो मैंने ऑर्डर कर लिए हैं ऑलरेडी। तो ये वाइट वॉलपेपर लगाऊंगी तो बेसिकली एकदम नए जैसा लगेगा एंड इसके जो भी डिफेक्ट्स हैं ना वो एकदम आ, मतलब पैक हो जाएंगे। तो ये सबसे सस्ता जुगाड़ लगा मुझे। तो इस पर तो वॉलपेपर मैंने लगाना स्टार्ट किया एंड जैसे ही मैंने लगाना स्टार्ट किया ना तो मुझे रियलाइज़ हुआ कि हर चीज़ ना एक प्रोफेशनल करे तो ही अच्छा आता है। मतलब ऑनेस्टली बता रही हूँ मैं, ये वॉलपेपर लगाना was the most tedious work मेरे, मतलब पूरा शिफ्टिंग में ना मैंने रो दी थी, सही बता रही हूँ। बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है, बहुत ही ज़्यादा ट्रिकी है एंड मुझसे तो बाबा नहीं हुआ। तुरंत इसके अंदर जो है ना वो निशान पड़ जा रहे थे, मतलब एकदम परफेक्ट स्मूथ लग ही नहीं रहा था। फिर भी मैंने जैसे तैसे करके इस मैनेज किया, लगाया इसको, काम चलाऊँ तो लगा ही लिया है ना। उसके बाद मेरी ये जो टेबल है ना, मैंने सोचा ये इतनी ब्राउन है ना तो इसको भी थोड़ा वाइट कर देता है। वॉलपेपर मैंने एक्स्ट्रा मंगवाया ही था, तो वॉलपेपर इस पर भी मैं लगाने वाली थी। एंड ऑनेस्टली बता रही हूँ, वो छोटे वाले लाइक जो बेड साइड टेबल मैंने आपको दिखाई थी एंड इस बड़ी वाली टेबल, इन दोनों पे ही वॉलपेपर लगाते लगाते मुझे चार घंटे लग गए थे एंड मैं बहुत ही फ्रस्ट्रेट हो गई थी क्योंकि बिल्कुल बिल्कुल सही से नहीं लग रहा था। I know चीज़ें बाहर से बहुत अच्छी दिखती हैं, कोई देखेगा अभी तो बोलेगा हाँ अच्छा कर दिया, बट ये दो मिनट में पेस्ट नहीं हुआ मुझसे मुझसे नहीं हुआ एटलीस्ट। अगर कोई प्रोफेशनल या जिसको भी एक्सपीरियंस है वो करते तो शायद बहुत आराम से हो जाता, बट मैंने ऑनेस्टली बिल्कुल अच्छा यहाँ पे <laughs> परफॉर्म नहीं किया था एंड मुझसे तो नहीं हुआ। तो मैंने एक सीख लिया आगे से कि कुछ कुछ चीज़ें ना प्रोफेशनल से ही करवाऊँ, वरना आपका मटेरियल भी वेस्ट होगा। बट हाँ, अभी ये बोल सकती हूँ कि काम चलाऊँ मैंने लगा लिया है कि हाँ ठीक है, जैसा मुझे चाहिए वैसा हो गया है, ठीक है। आ, तो अभी मैं आपको फाइनल दिखा देती हूँ क्योंकि कुछ कुछ चीज़ों की ना मैंने वीडियो नहीं बनाई यार, आ, मतलब I was to busy तो नहीं बना पाई थी। ये देखो वॉशरूम कुछ ऐसा दिखता है, वॉशरूम में मैंने कुछ भी नहीं किया है, ठीक है, अभी थोड़ा सा फैला हुआ ही है। और तो ये पर्सनल वॉशरूम है, रूम में घुसते ही and left hand side washroom का डोर है, ये मेन गेट है एंड यहाँ पे थोड़ा क्लटर हो रखा है, लाइक कपड़े वपड़े लगा रखे हैं, बट अभी मेन जो रूम है वो यहाँ से स्टार्ट होता है। तो मेन रूम में आप जैसे ही एंटर करते हो तो ये देखो जो मैंने वॉल पे स्टिकर्स लगाए थे, यहाँ पे सेटिंग आप देख लो अच्छे से। देखो ये जो वॉल के ऊपर लाइक बेड के ऊपर जो वॉल के ऊपर आप शेल्फ देख रहे हो, ये मैंने अलग इंस्टॉल करवाई है कारपेंटर भैया को बुला के। प्लांट स्टैंड भी मैंने ऑर्डर किया है जिस पर मेरे प्लांट्स रखे हुए हैं।
तो मिरर मैंने इंस्टॉल करवा लिया है मेरा वहाँ से निकाल के। तो ओवरऑल मेरा रूम कुछ ऐसा दिख रहा है। बहुत ज़्यादा मैं यहाँ पे सस्पेंस नहीं रख रही हूँ, लेकिन हाँ यहाँ पे पूरा रूम शिफ्टिंग दिखाई रही थी मैं आपको, तो पूरा लास्ट का व्यू भी देना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट मुझे ऐसा लगा। बाकी तो आपको रील वगैरह भी देखने को मिलेंगी बिफोर वर्सेस नाउ, तो वो भी आप देखना। एंड यहाँ पे ड्रीम कैचर, एक प्लांट को भी यहाँ पे मैंने हैंग किया है। एंड मेरी वैनिटी एरिया मुझे बहुत अच्छा लगा, एक शेल्फ़ यहाँ लगवा के एंड मैंने पूरा अपना वैनिटी का सामान यहाँ रख लिया है। तो येस, मुझे अब पहले वाले रूम से काफ़ी बेटर लगा। आप मुझे बताना कि कैसा लग रहा है आपको मेरा ये वाला रूम, एंड पसंद आया हो तो make sure to like, share and subscribe.